हालो दोस्तों आदाप और सच्वियकार कैसे हैं आप वेल चीक होंगे आप लेकिन यहाँ पर हर बार शिशान सिंग राशपूत मामले की अपडेट को लेकर आप सभी हमारे सामने हाजिर होते हैं और हमारा भी फर्द्स बनता है कि आप सब को रूबरू करवाए शिशान भी चाहते हैं कि इनसाफ मिले शिशान सिंग राशपूत को और इस लड़ाय में पीछे को यहाँ पर सबसे आगे रहना चाहते हैं और इसी वजह से हर बार शिशान सिंग राशपूत मामले से चुड़ी अपडेट आपको देते हैं आज भी खुछ ऐसा ही करने वाले हैं व वो खबर जो हमने अभी तक आपको शुशांत सिंग राजपूत मामे से जुड़ी नहीं दी है। अपने हादसे से एक महीना पहली शुशांत ने कुछ ऐसा ताफा दिया जिसे जानने के बाद प्रयांका की होश उड़ गए। के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। दरसल शुशांत सिंग राजपूत मामले की जाच बीते छे महीने से चल रही है। और ऐसे में अब खबर आई सामने शुशांत और उसकी बेहन प्रयांका सिंग को लेकर। जीहाँ 14 जून को दुनिया को अलविदा कहने वाले शुशांत जिनोंने अपनी हाथसी से एक महीने पहले ही अपनी बेहन प्रयांका के लिए कुछ ऐसा किया जिसे देखनी के बाद प्रयांका के भी खोश उड़ गए। दरसल इस केस से जुड़े नए अपडेट सामने आए जिसमें इस बात की जानकारी दी गई है कि शुशांत सिंग ने अपनी बेहन प्रयांका सिंग को अपने इन्वेस्टमेंट के लिए अपने हार एक बैंक एकाउंट में नामिनी बनाया था। ये डवलेप्मेंट शुशांत के हाथसे से करीब एक महीने पहली यानि की 20 मई की आसपास हुआ था। खबरों की माने तो शुशांत और एक बैंक रिप्रेसेंटिव के बीच वाटसब चैट से इस बात का खुलासा हुआ जिसमें इन्वेस्टमेंट डिटेज्स पर बातचीत की गई थी। लेकर हुआ खुलासा और बताया कि कैसे उन्होंने हर एक मामले पर अपनी बेहन प्र्यांकों को बना दिया हिस्सेदार उसका नॉमिनी जहां पर अप्र्यांक का इन सभी बैंक अकाउंट्स की डिटेल निकलवा कर कर रही है पीछा उस शक्स का जिसने की है शुशांत यह बेश केमती तवाध कर शिशन राजपूत कर शिशांत वहाँतन के ईनसे नारास्थ शिशांत और प्र्यांका भी नहीं करती थी बाद शिशांत से लेकिन शिशान्त के जाने के बाद जब प्रियांका के सामने ये सच आया कि शिशान्त ने जितने भी अकाउंट्स खुलवाए है उसमें नॉमिनी सिर्फ अपनी बेहन प्रियांका को ही रखा है यानि कि शिशान के जाने के बाद अगर उसके पैसों पर किसी का हक होगा तो वो सिर्फ शिशान की बहन प्रयांका होगी प्रयांका की सामने जब ये सच आया तो प्रयांका के होश उर गए और जब उन बैंक खातों की डिटेल्स निकाले गई तो उसके बाद प्रियांका की एक वीडियो भी वारल हुई जसमें प्रियांका गुस्टे में C.A. से सवाल जवाब कर रही थी जहां पर उनके पते भी शामिल थे जहां पर प्रियांका कर रही थी सवाल कि आखिर कहां में बिल्गों भी ना बोले